आज हम बनाएँगे Chilli Mashroom. इसके लिए एक पैकेट मशरूम को अच्छे से धो लें और उसे बीच से काट के दो टुकड़ों में कर लें। उसके बाद चौथाई छोटा चम्मच काले मिर्च और नमक डालें, एक बड़ा चम्मच मैदा और एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर डालें। थोड़े से पानी को डाल करके इसे अच्छे से मिक्स कर लें ताकि जो मैदा और कॉर्नफ्लोर की कोटिंग है वो इसमें अच्छे से आ जाए। अब एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे और इसे तेज़ आंच पर गरम कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें मशरूम डालेंगे और दो मिनट तक तेज़ आंच पर ही इसे पकने देंगे। ये बहुत ज़्यादा उड़ेगा, मतलब कि स्प्लैश करेगा, तो आप अपने आप को एक ढक्कन के हेल्प से बचाएं, नहीं तो आप जल सकते हैं। ये Chilli Mashroom की रेसिपी आपको बहुत ही पसंद आएगी। आप इसे एज अ स्नैक्स या फिर रोटी के साथ भी खा सकते हैं, फ्राइड राइस के साथ भी ये बहुत ही अच्छा लगता है। अब हम मशरूम को निकाल लेंगे। एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे और चौकोर टुकड़ों में कटे हुए एक प्याज को डालेंगे। एक बड़ा चम्मच लहसुन, आधा बड़ा चम्मच अदरक डालेंगे। छः से आठ मिर्च या फिर आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्च डालेंगे। एक शिमला मिर्ची भी चौकोर टुकड़ों में कटे हुए हम डालेंगे और इसे हम तेज आंच पर ही दो मिनट तक भूनेंगे। हमें सब्जियों को पकाना नहीं है, बस हल्का सा क्रिस्पी करना है, इसीलिए आप फ्लेम को यहाँ पर तेज रखें। अब हम चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च, एक बड़ा चम्मच सोया सॉस, एक बड़े चम्मच टमाटो सॉस, आधा कप पानी डालेंगे और आधा छोटा चम्मच नमक या फिर स्वादानुसार नमक डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। एक बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर को आधा कप पानी में मिक्स करके हम इसमें धीरे-धीरे डालेंगे और दो से तीन मिनट तक हम इसे पका लेंगे। उसके बाद हम इसमें चौथाई कप पानी डालेंगे या फिर अगर हमें और ज़रूरत होगी पानी की तो डालेंगे। अब आधा छोटा चम्मच विनेगर और एक छोटा चम्मच शक्कर डालेंगे। अभी हम इसे टेस्ट कर लेंगे। अगर सब कुछ परफेक्ट लगेगा तो जो हमने मशरूम फ्राई किए थे वो डालेंगे, स्प्रिंग अनियन, कोरिएंडर लीव्स डालेंगे और इसे तीस सेकंड तक तेज आंच पे ही मिक्स करके गैस का फ्लेम को बंद करेंगे और इसे गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। अगर आपको यह रेसिपी पसंद आए तो आप इस रेसिपी को लाइक कर सकते हैं। Thank you.